Hello guys, welcome back to micro classes. हमारे b.ed की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है, जिसमें आज का हमारा सब्जेक्ट रहने वाला है हिंदी शिक्षण। हिंदी की यह बारहवीं क्लास है। आज का हमारा टॉपिक रहेगा पठन कौशल किसे कहते हैं। पठन कौशल को ही हम वाचन कौशल भी कहते हैं। हम शिक्षण के कौशल पढ़ रहे हैं वर्तमान समय में, उसमें आज हम जो पढ़ने वाला कौशल है वह देखने वाले हैं। उसका क्या अर्थ होता है, पढ़ने के कितने प्रकार होते हैं। अगर हम बच्चों के पठन कौशल का विकास करना चाहते हैं तब हमें किन विधियों का सहारा लेना पड़ेगा, यह सब हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। लॉन्ग क्वेश्चन के रूप में आपका मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है यह। अगर हिंदी की बात करूं मैं, बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है आपका पठन कौशल और जो आपका लेखन कौशल है, दोनों आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। बोलने वाला जो आपका कौशल है और सुनने वाला वह इतना नहीं पूछा जाता पेपर में, ये दोनों आपके सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। अगर हम पठन कौशल या फिर वाचन कौशल की बात करें, वह होता क्या है, इंग्लिश में हम इसे रीडिंग स्किल बोल देते हैं। अगर पहले इसके शाब्दिक अर्थ को देखें, पहले इसका शाब्दिक अर्थ देख लेते हैं, तब इसका मतलब हमें क्लियर हो जाएगा कि यह होता क्या है। वाचन शब्द है ना, वाक धातु से बना है। वाक का अर्थ होता है वाणी। अब वाणी का मतलब होता है बोलना। इस वजह से कहीं कहीं पर आपको वाचन शब्द का अर्थ या फिर वाचन कौशल का अर्थ मौखिक कौशल भी मिलेगा, बोलने वाला कौशल जिसमें आप सिर्फ बोलते हैं, पढ़ते नहीं हैं, वह भी होता है, यह भी होता है। लेकिन वर्तमान समय में हम वाचन शब्द को मुख्यतः पठन कौशल के साथ रखने लगे हैं, यही मानते हैं। b.ed में आपको अलग-अलग किताबों में अलग-अलग मिलेगा। वाचन कौशल का अर्थ कहीं पर आप पढ़ने वाला मिलेगा आपको, कहीं पर आपको सिर्फ बोलने वाला मिलेगा। लेकिन b.ed के बाद आप जैसे ही जाएंगे UP TET, C TET, super TET या सेंटर के जो भी आपके टीचिंग एग्जाम होते हैं, वहाँ पर आपका जो वाचन कौशल का अर्थ होगा वह पठन कौशल ही होगा। अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं, वाचन शब्द वाक धातु से बना है जिसका अर्थ होता है वाणी। वाणी अर्थात लिखे हुए का उच्चारण। पठन शब्द की अगर बात करें हम, पठ धातु से बना है जिसका उच्चारण होता है कुछ छपा हुआ पढ़ना। इस प्रकार हम कह सकते हैं पठन या वाचन शब्द का मतलब होता है कुछ पहले से लिखा हुआ है, हमें उसका उच्चारण करना है या फिर पढ़ना है। और कौशल शब्द का क्या अर्थ होता है, किसी काम को अच्छी तरह से करने की योग्यता या फिर दक्षता। इस प्रकार पठन कौशल शब्द का जो अर्थ हो जाता है वह हो जाता है लिखित सामग्री को ठीक प्रकार उच्चारण के साथ पढ़ने की योग्यता जो हमारी होती है उसे हम पठन कौशल बोलते हैं। सामान्य रूप में मनुष्य क्या करते हैं, लोग क्या करते हैं, पठन का अर्थ ले लेते हैं। कोई बच्चा अगर खड़ा होकर बस पढ़ रहा है उसे ही पठन मान लेते हैं। वास्तव में ऐसा नहीं होता, यह सिर्फ पठन का संकुचित अर्थ होता है। व्यापक रूप में अगर हम पठन की बात करें तो उसमें उचित लयबद्धता, लय के साथ, उतार चढ़ाव के साथ पढ़ना आ जाता है, अर्थ ग्रहण करना आ जाता है, क्योंकि एक शब्द के चार पांच अर्थ होते हैं, वहां पर उस शब्द का क्या अर्थ है, भाव ग्रहण करना, लिखे हुए का अर्थ ग्रहण करना, उसका अर्थ समझना आदि इस तरह की कई सारी चीजें आपकी व्यापक रूप में हमें देखने को मिलती हैं अगर हम पठन कौशल की बात करें। अगर हम पठन के प्रकारों की बात करते हैं कि अब पठन कौशल कितने प्रकार का होता है, मुख्य तौर पर हमें दो प्रकार का पठन कौशल देखने को मिल जाता है, सस्वर वाचन और आपका मौन वाचन। यहाँ पर आपका वाचन लिखा हुआ है सस्वर वाचन, इस वजह से वाचन का अर्थ पठन ही हो जाता है। कहीं कहीं पर आपको कंफ्यूजन वैसे होगी, लेकिन फिर भी वाचन का अर्थ पठन से लीजिएगा, आपकी समस्याएं दूर हो जाएंगी। सस्वर वाचन ऐसा वाचन जिसमें स्वर हो, अगर कोई बोल बोल कर पढ़ रहा है उसे हम कहेंगे सस्वर वाचन। किसी के पास किताब है, इस लड़की के पास यह किताब है, यह लड़की इस किताब को खड़ी होकर बोल बोल कर पढ़ रही है, इसे हम क्या कहेंगे? सस्वर वाचन। यह टीचर इस किताब को पढ़ रहा है बोल बोल कर, यह क्या हुआ? सस्वर वाचन हुआ। सस्वर वाचन मतलब बोल बोल कर पढ़ना। मौन वाचन, अगर आप कुछ पढ़ते हैं जिसमें आप होठों को नहीं हिलाते, बोलते नहीं हैं, उसे हम कहेंगे मौन वाचन। जिसमें आवाज न हो, ऐसा वाचन जिसमें आवाज न हो उसे हम मौन वाचन कहेंगे। जैसे आप घर बैठकर अपनी कोई किताब पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या फिर अपने व्हाट्सएप के मैसेज पढ़ते हैं, किसी ने आपको मैसेज सेंड किए व्हाट्सएप के, आप उन्हें चुपचाप पढ़ते रहते हैं, दूसरों को नहीं बताते बोल बोल कर, उसे ही हम मौन वाचन कहते हैं। अब सस्वर वाचन के प्रकार देख लेते हैं। पहले सस्वर वाचन मतलब ऐसा वाचन जिसमें आप आवाज निकालें, बोलते टाइम ध्वनि उत्पन्न करें। सस्वर वाचन के चार प्रकार देखने को मिल जाते हैं हमें। आदर्श वाचन, अगर क्लास में कोई टीचर किसी पाठ को पढ़ रहा है या किसी पैरे को पढ़ रहा है तब वह उसे बिल्कुल ठीक प्रकार से पढ़ेगा, उतार चढ़ाव के साथ पढ़ेगा, लयबद्धता होगी उसमें, कोमा अगर कहीं आएगा वह टीचर थोड़ा सा रुकेगा, पूर्ण विराम अगर कहीं उसे देखने को मिला वह टीचर थोड़ा ज़्यादा रुकेगा, पूरे नियम के साथ पढ़ेगा वह टीचर। ऐसा वाचन जो पूरे नियम के साथ पढ़ा जाता है उसे हम आदर्श वाचन कहते हैं। जैसे यह टीचर पढ़ रहा है क्लास में, इसे हम आदर्श वाचन कहेंगे। आपका टीचर आपके सामने क्लास में खड़ा होकर जब भी कोई चैप्टर पढ़ता है उसे हम आदर्श वाचन कहेंगे। अब जब टीचर एक बार अपने चैप्टर को पढ़ लेता है उसके बाद वह कुछ बच्चों से कहता है कि इस पैरे को आप पढ़िए, इस पेज को आप पढ़िए, बाकी जो बच गया उसको आप पढ़कर सुनाइए। कुछ बच्चों को खड़ा करता है और उनसे उस पाठ को बुलवाता है, उसे हम कहेंगे अनुकरण वाचन। अनुकरण मतलब इमिटेशन, किसी की नकल करना, जो उसने किया अब वो काम मैं करूंगा। पहले टीचर कक्षा में आदर्श वाचन करेगा, उसके बाद बच्चे उसका अनुकरण वाचन करेंगे। एक बार पाठ टीचर ने पढ़ दिया, उस टीचर के पाठ पढ़ने के बाद बच्चे पाठ पढ़ते हैं उसी पाठ को सेम दोबारा, क्योंकि वे पढ़ना सीखते हैं। जब बच्चे उस पाठ को पढ़ेंगे उसे हम कहेंगे अनुकरण वाचन।
सस्वर वाचन का तीसरा प्रकार हो जाता है व्यक्तिगत वाचन। अगर कोई भी एक व्यक्ति, एक बच्चा, कोई भी अगर एक इंसान खड़ा होकर पढ़ रहा है, उसे हम कहेंगे व्यक्तिगत वाचन, वह खुद वाचन कर रहा है अकेला। लेकिन अगर दो या दो से अधिक बच्चे एक साथ वाचन कर रहे हैं, सेम चीज को पढ़ रहे हैं, उसी चीज को एक साथ लयबद्धता के साथ आपस में सुर मिलाकर, उसे हम कहेंगे सामूहिक वाचन। छोटी कक्षाओं में ज्यादा कराते हैं हम सामूहिक वाचन। जैसे छोटी कक्षाओं में बच्चे पोयम वगैरह एक साथ खड़े होकर बोलते रहते हैं, ए आ बोलते रहते हैं, ए बी सी डी बोलते रहते हैं, उसे हम कहेंगे सामूहिक वाचन। मौन वाचन ऐसा वाचन जिसमें आवाज न हो, आप चुप चुप उस चीज को पढ़ लें। मौन वाचन आपका दो प्रकार का होता है, गंभीर वाचन, द्रुत वाचन। गंभीर वाचन सीरियस रीडिंग, ऐसा वाचन जिसमें आप मतलब ग्रहण करना चाहते हैं, जो चीज लिखी हुई है उसका भाव ग्रहण करना चाहते हैं। जैसे आपके कॉलेज वालों ने कोई नोटिस लगा दिया, कॉलेज के बाहर चिपका दिया कुछ कि आपकी इस तारीख की इस दिन की छुट्टी है इस चीज की, तब आप क्या करेंगे, उस नोटिस को पूरा पढ़ेंगे, एक एक लाइन पढ़ेंगे और उसका अर्थ निकालने की कोशिश करेंगे, उसे हम कहते हैं गंभीर वाचन। गंभीर वाचन जिसे आप पूरा सीरियस होके पढ़ते हैं, आपको अर्थ निकालना है। पेपर के लिए जब आप पढ़ते हैं, एग्जाम की तैयारी करते हैं, तब वह आपका गंभीर वाचन ही होता है। आप जो भी चीज़ पढ़ते हैं सीरियस होके पढ़ते हैं और उसका अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं, यह चीज़ कहना क्या चाह रही है। द्रुत वाचन, द्रुत वाचन मतलब तेजी से आप किसी चीज़ को पढ़ रहे हैं, उस चीज़ का आप पूरा अर्थ या पूरा भाव नहीं निकालना चाहते, बस उस चीज़ को हल्का सा समझना चाहते हैं आप, यह होता क्या है। मान लीजिए ये एक लिस्ट है, इस लिस्ट में आपके 15-20 नाम लिखे हुए हैं ऐसे, और आपको इसमें से अपना नाम ढूंढना है। तब क्या आप इसे सीरियस होकर पूरी लिस्ट को पढ़ेंगे? आप बस इसे हल्का सा पढ़ते जाएंगे और जो आपका नाम आएगा आप उसको देख लेंगे कि अच्छा कि मेरा नाम ये है और इस नंबर पे है मेरा नाम। इसे आप कहेंगे द्रुत वाचन। सीरियस होके नहीं पढ़ते आप, इसे हल्का सा पढ़ते हैं। कोई आप कविता पढ़ रहे हैं, कोई आप कहानी पढ़ रहे हैं, घर बैठकर इंजॉयमेंट के लिए आप कुछ पढ़ रहे हैं, उसे आप द्रुत वाचन कहेंगे। सीरियस होके पूरा अर्थ नहीं ग्रहण करना चाहते आप, हल्का सा अर्थ ग्रहण करना चाहते हैं कि यह किस बारे में है। मैंने आपको एक पैरा दे दिया लिखकर, ऐसे एक पैरा दे दिया, मैंने कहा बताओ यह किस सब्जेक्ट का है, तब आप इसे हल्का सा पढ़ेंगे, अरे यह तो हिंदी के बारे में है, तो हिंदी का हुआ, अरे इसमें तो धरती के बारे में लिखा हुआ है, धरती क्या होता है, पृथ्वी क्या होता है, तब यह ज्योग्राफी का है। सीरियस होके पूरा अर्थ नहीं पढ़ेंगे, पूरा नहीं रटेंगे इसे आप, हल्का सा आप उस चीज़ को पढ़ें यह किस बारे में है। द्रुत वाचन स्पीड से पढ़ते हैं हम इसमें, लेकिन यहाँ पर सीरियस होके थोड़ा स्लो होके पढ़ें, पूरा समझना है हमें उसे क्या चीज़ है, उसे हम कहेंगे मौन वाचन। यह हमारे वाचन कौशल का प्रकार था।
अब हमारे वाचन कौशल के या पठन कौशल के विकास क्यों करते हैं हम बच्चों को, उनके कौन-कौन से उद्देश्य होते हैं, यह भी आपका लॉन्ग क्वेश्चन में आ जाता है कि वाचन कौशल का अर्थ बताइए और उसके उद्देश्य बता दीजिए। सबसे पहला उद्देश्य हमारा होता है बच्चे उचित प्रवाह के साथ पढ़ सके। रिदम, उनका जो रिदम है वह लय है, वह उचित चले। कहाँ पर आपका उतार आएगा, कहाँ पर चढ़ाव आएगा, कहाँ पर उन्हें अपनी आवाज़ कम करनी है, कहाँ पर ज़्यादा करनी है, जो भी होगा बच्चों को पूरा उचित लय के साथ, प्रवाह के साथ पढ़ना सिखाना है हमें। दूसरा, वर्णमाला के अक्षरों की पहचान करना सिखाना। जैसे इसे आ बोलते हैं हम, इसे ई बोलते हैं, इसे का बोलते हैं, इसे फा बोलते हैं। हम बच्चों को वर्णमाला का क्रम नहीं निर्धारण कराते कि क्रम क्या है, क्रम से बोलना नहीं आता बच्चों पे। वर्णमाला के अक्षरों की पहचान कराना सिखाते हैं। इस अक्षर को क्या कहते हैं, आ कहते हैं। अगर बच्चे इसे पहचान ही नहीं पाए, इसे आ कहते हैं या ऊ कहते हैं, तब वे बोल नहीं पाएंगे। थर्ड पॉइंट है बच्चों में सेल्फ स्टडी करने की आदत को विकसित करना, खुद पढ़ने की। घर जाकर बच्चे खुद पढ़ सकें। मजे लेने के लिए, मस्ती करने के लिए, हम इंजॉयमेंट के लिए भी तो पढ़ते हैं कि चलो एक नोवेल पढ़ लेते हैं या इतनी अच्छी स्टोरी है इसको पढ़ के देखते हैं। स्वाध्याय, खुद पढ़ने की आदत को विकसित करते हैं बच्चों में। चौथा नंबर हो जाता है बच्चे पाठ के भाव को समझ सके। हमने कोई पाठ बच्चों को दे दिया या फिर बच्चे कुछ पढ़ रहे हैं, पढ़ने का मतलब यह नहीं है बस बच्चों ने जो लिखा हुआ था उसे बोलकर बता दिया, उसे समझ भी सके लेखक कवि क्या कहना चाहता है इस पाठ के द्वारा, उसका मतलब क्या है इन शब्दों को इस तरह से लिखने का। पांचवा नंबर हो जाता है बच्चों के अर्थ निर्माण कौशलों का उत्थान करना। यही हो जाता है, यह भी इसी प्रकार का जो बच्चों के कौशल होते हैं शब्दों का अर्थ निकालने के। अब एक शब्द है उसके तीन चार अर्थ निकल जाते हैं आपके। हिंदी में आप जानते ही हैं, आपका जो श्लेष अलंकार है वहां पर आप इस चीज को बेहतर समझेंगे, सेम शब्द के आपके तीन चार अर्थ निकल जाते हैं। अब उन अर्थ निर्माण के कौशलों का हम बच्चों के उत्थान करते हैं। छठा नंबर हो जाता है विराम चिन्हों का अर्थ बताना। कोमा आए तो हमें कितना रुकना है, सेमी कोलन आए तो कितना रुकना है, यह निशान मिले तो कितना रुकना है, पूर्ण विराम आए तो कितना रुकना है, यह आए तो क्या करना है, बोलते टाइम इनका किस प्रकार ध्यान रखना है। सातवां नंबर हो जाता है आपका हाव भाव के साथ पढ़ने की योग्यता बनाना। यह आपका पहले नंबर में ही चला जाता है, इसे अगर आप बदलना चाहते हैं तो बदल सकते हैं। बच्चों को इस योग्य बनाना कि वे लोकोक्ति, मुहावरों आदि का अर्थ निकाल सके, लोकोक्ति मुहावरों को समझ सके। यहाँ पर आप वह लिख सकते हैं। आठवां नंबर हमारा हो जाता है बच्चे पढ़कर विभिन्न सामाजिक सांस्कृतिक जानकारी ग्रहण कर सके। अगर बच्चे पढ़ रहे हैं, पढ़कर अपने समाज के बारे में, संस्कृति के बारे में आदि जानकारी ऐसी बच्चे प्राप्त कर सके। यह हमारा उद्देश्य होता है पठन कौशल के विकास का।
अब बच्चों में हम पठन कौशल का विकास कैसे करते हैं? म-, मतलब है अगर हम बच्चों को पढ़ना सिखा रहे हैं, छोटा बच्चा है, उसे हम पढ़ना कैसे सिखाएंगे, कौन-कौन सी विधियां हैं जिनके द्वारा हम बच्चों को पढ़ना सिखाते हैं। मुख्यतः कई विधियां हैं पढ़ना सिखाने की, लेकिन आपकी जो टॉप विधियां हैं आठ, उन विधियों की हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहली विधि हो जाती है आपकी मोस्ट इम्पोर्टेंट विधि, अक्षर बोध विधि। सबसे प्राचीन विधि है, सबसे ज़्यादा प्रयोग की जाती थी पहले, अब छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं हम, लेकिन कई जगह पर अभी भी प्रयोग की जाती है। आप और हम सब जो हमारी एज के बच्चे हैं उन सब ने इसी विधि के द्वारा पढ़ना सीखा है। इस पोस्टर को देख सकते हैं आप, इस पोस्टर के द्वारा आपके कुछ ना कुछ समझ में आएगा कि इस तरह से ही हम सब पढ़ते हैं और हमने पढ़ना सीखा है शब्दों को, टूटे हुए शब्दों को जोड़ जोड़ कर। अब इस विधि की बात कर लेते हैं, यह होता क्या है। इस विधि में हम क्या करते हैं, छोटे बच्चों को पढ़ना सिखाते हैं। पढ़ना सिखाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, बच्चों के वर्णमाला रटवाएंगे। वर्णमाला कैसे याद कराएंगे, सबसे पहले स्वर रटवाएंगे उनके। स्वर रट लीजिए सभी, ए आ इ ई उ ऊ ए ऐ ओ औ अंग ए, या तो ऐसे रटवाते हैं या फिर ऐ से अनार, आ से आम, ई से इमली, बड़ी ई से ईख, जैसे भी, या फिर ऐसे रटवाते हैं। बच्चों के पहले हम स्वर रटवाएंगे, उसके बाद हम व्यंजन रटवाएंगे। बच्चों कहेंगे व्यंजन रटो, पहले क वर्ग रटो, क ख ग घ, उसके बाद आपका च वर्ग रटो, फिर ट वर्ग रटो, फिर त वर्ग रटो। इस तरह से टुकड़ों टुकड़ों में करके हम वर्णमाला रटवाते हैं। और पूरी वर्णमाला जब बच्चे रट जाते हैं, हमने देखा कि बच्चों ने पूरी वर्णमाला रट ली है, क्या क्या गया गया ऐसे करके रट लिया सारी, या फिर कै से कबूतर, ख से खरगोश, ऐसे करके रट लिया, जैसे भी रट लिया, वर्णमाला उनके याद हो गई। जब वर्णमाला याद हो जाती है, हम उन्हें मात्रा लगाना सिखाते हैं वर्णों पे, जैसे कै प्लस ए बराबर का, कै प्लस ई बराबर की, इस तरह से हम वर्णों पर मात्रा लगाना सिखाते हैं। और फिर बारह खड़ी वगैरह भी रटवा सकते हैं हम उन्हें, कै का की की कू कू के कई को कौ कंक कै, ख खा खी खी खू खू खे खई खो खौ खं ख, जो भी है बारह खड़ी रटवाते हैं। सोचिएगा, याद कीजिएगा, शायद आपने बारह खड़ी रटी होगी। और उसके बाद हम वर्णों को जोड़ जोड़ कर बच्चों को शब्द बनवाना सिखाते हैं, जैसे का मा ला कमल, का मैं काम। इस तरीके से हम बच्चों पर क्या करते हैं, शब्द बुलवाना सिखाते हैं। बच्चों ने क्या किया, वर्णमाला रट ली, वर्णों को बोलना सीख लिया, इन वर्णों को क्या कहते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, वर्णों को आपस में जोड़ जोड़ कर शब्द बनवाते हैं, जैसे कमल, शहद शहद, माटार मटर, इस तरह से काम है काम। यह अमनोवैज्ञानिक विधि मानी जाती है, सबसे प्राचीन विधि है, प्राचीन टाइम से चली आ रही है। अब हम इसको छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि इसमें बच्चों को ज़्यादा रटना पड़ता है, लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छी विधि है यह, बच्चे सीख जाते हैं इससे। हमने सबने सीखा है तो आगे भी सीख जाएंगे।
दूसरी हमारी विधि है वर्णोच्चारण विधि। यह भी आपकी अक्षर बोध विधि की तरह ही है, लेकिन हम इसमें क्या करते हैं, एक टीचर को खड़ा कर देंगे ब्लैक बोर्ड पर। टीचर ब्लैक बोर्ड पर अक्षर लिखता रहता है, एक एक अक्षर, उस अक्षर का उच्चारण करवाता रहता है। एक अक्षर लिख दिया, फिर उसने दूसरा लिख दिया, फिर तीसरा लिख दिया, फिर उसने दूसरा लिख दिया, अलग अक्षर, अलग अलग तरीके के अक्षर लिखता रहता है, बच्चों से उच्चारण करवाता रहता है। इससे क्या होता है, बच्चों को उस अक्षर को देखकर वह ध्वनि याद आने लगती है। जैसे यह देखा उन्होंने ए बोल दिया, यह देखा कै बोल दिया, यह लेटर देखा उन्होंने पै बोल दिया। बच्चे उस अक्षर व उस ध्वनि में संबंध स्थापित कर लेते हैं। जब हम इस अक्षर को देखें तो हमें ऐसी आवाज़ निकालनी है। जब बच्चे अक्षर और ध्वनि में संबंध स्थापित कर जाते हैं तो शिक्षक मात्राओं का ज्ञान कराता है, आ, ई, उ। इस तरह से एक टीचर क्या करता है, बच्चों को पढ़ना सिखाता है। इस विधि को हम क्या कह देते हैं, वर्णोच्चारण विधि, मतलब वर्ण का उच्चारण करना सिखा रहे हैं हम इस विधि में। अब यह विधि भी अमनोवैज्ञानिक मानी जाती है क्योंकि इसमें भी बच्चों को रटना पड़ता है। कुछ हद तक यह विधि आपकी अक्षर बोध विधि की तरह ही हो जाती है। यह विधि आपकी मनोवैज्ञानिक विधि मानी जाती है। इसे हम कहते हैं देखो और कहो विधि। हम इसमें बच्चों के सामने ऐसे फोटो रखते हैं जिन्हें बच्चे पहचान ले, जिन्हें बच्चे पहले से ही जानते हैं। हमने इस फोटो को अपने बच्चों को दिखाया, बच्चों ने देखा यह फोटो, हमने पूछा बच्चों यह किस चीज का चित्र है? बच्चों ने कहा यह है तोता, यह तोते का चित्र है। हमने क्या कह दिया, यह क्या है, तोता। तोता ऐसे बनता है, ये क्या है, तोता। हम अब इस, इस तोते पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, अब हम इस तोते पर ज़्यादा फोकस करेंगे क्योंकि इसके नीचे हम इसका जो नाम है वह लिख के रखते हैं। यह हमारा एक फोटो है, यह फोटो हम लेके आए, फोटो हमने ऊपर लगाया हुआ है, चित्र जिस चीज़ का भी है और उसके नीचे नाम लिखा हुआ है। बच्चों से पूछा हमने यह क्या है, बच्चों ने कहा तोता। अब हम इस पर फोकस करेंगे, यह क्या है, तोता। ये क्या है तो, ये क्या है ता, दोनों मिलके क्या बन गए, तोता। तो प्लस ता इज इक्वल टू तोता। यह हमने शब्द बच्चों को पढ़वा दिया, बच्चे से पहचानने लगे तोता ऐसा होता है तोता। अब हम इसे तोड़ देंगे, तो प्लस ता इज इक्वल टू तोता। फिर हम तय पर बल देंगे, पहले हमने तोते पर बल दिया, फिर इनको तोड़कर बल दिया, उसके बाद हम तय पर बल देंगे और बाद में तय को कई बार बच्चों से बुलवाएंगे, यह क्या है तय, यह क्या है तय। इसी तरह से अगर आपकी हो जाती है कोयल, कोयल का चित्र हम दिखा सकते हैं। कोयल को तोड़ते हैं तो कै, ये प्लस ल, हमें तीन वर्ण मिल जाते हैं। बाद में हम तीनों पर बल देंगे, पहले हम चित्र दिखाएंगे, चित्र से शब्द बनवाएंगे और उस शब्द से हम क्या तोड़ेंगे, वर्ण।
इस तरह से हम बच्चों को वर्णों का ज्ञान कराते हैं और उन वर्णों को बोलना सिखाते हैं कि आपको बोलना कैसे है। यह विधि ज्ञात से अज्ञात की तरफ चलती है। ज्ञात मतलब बच्चे जानते थे तोता क्या होता है, अज्ञात मतलब बच्चे यह नहीं जानते थे तोता लिखते कैसे हैं। जो चीज़ बच्चों को पता थी, जो चीज़ बच्चों को नहीं पता थी बाद में वह आई। जो चीज़ बच्चों को पता थी पहले वह आई, जो चीज़ बच्चों को नहीं पता थी बाद में वह आई। ज्ञात से अज्ञात की विधि है, यह मनोवैज्ञानिक मानी जाती है, अच्छी विधि है। वर्तमान समय में इस विधि का भी अधिक प्रयोग किया जा रहा है। आप देख सकते हैं जो बच्चों के अल्फ़ाबेट आते हैं, वर्णमाला आती है बच्चों की क ख ग, उनमें चित्र आते हैं, ग से गमला, ख से खरबूजा, जो भी क से कबूतर, वे यहीं से निकले हैं कि बच्चों से पूछें यह क्या है, कबूतर। कबूतर किससे बनता है, का से, का से कबूतर। यह आपका यहीं से निकला है। नेक्स्ट विधि हमारी हो जाती है ध्वनि साम्य विधि। ध्वनि साम्य विधि आपकी आसान है। हम बच्चों को ऐसी ऐसी चीज़ें सिखाते हैं, ऐसी ऐसी लाइन सिखाते हैं जिनमें सेम ध्वनि है, सेम पैटर्न है। अगर आप हिंदी के बच्चे हैं, जो कि हैं ही तभी तो हिंदी की क्लास पढ़ रहे हैं, तुकांत शब्द आपने पढ़े होंगे, अगर नहीं पढ़े हैं तो धिक्कार है। तुकांत शब्द अगर आपने पढ़े होंगे, तुकांत मतलब जिनमें एक तुक हो, उनके अंत में एक तुक होता है, जैसे कल, थल, नल, फल, बल, मल, हल। इस तरह से सेम ध्वनि वाले शब्दों को हम सेम जगह रख देते हैं और उसी लाइन को बच्चों से बार बार रटवाते हैं। काम, राम, काम, धाम, आम, चाम, कल, फल, नल, जल, तल, इस तरह से सेम ध्वनि वाले शब्द हम बच्चों को सेम साथ सिखाएंगे, जिससे बच्चे क्या करेंगे, उन शब्दों को बोलना सीख जाएंगे। अब ऐसा कोई भी शब्द आए बच्चे जिसके बाद में मैं हो, तो बच्चे क्या करेंगे, उसे बोलने की कोशिश करेंगे और अधिकतर चांस है बोल देंगे, क्योंकि उस ध्वनि की उन्हें आदत पड़ गई है। इस विधि की एक कमी है, सभी शब्दों को हम नहीं सिखा सकते, हर शब्द का इस तरह से राइमिंग नहीं बना सकते, छोटे-छोटे शब्दों का हम बना सकते हैं राइमिंग, बड़े शब्दों के नहीं बना सकते। आज की नेक्स्ट विधि हमारी हो जाती है वाक्य शिक्षण विधि। यह भी आपकी मनोवैज्ञानिक विधि मानी जाती है और वर्तमान समय में ही खोजी गई है, पुरानी विधि नहीं है। इस विधि में हम क्या करते हैं, वाक्यों को बच्चों को सिखाते हैं। हम बोर्ड पर या चार्ट पेपर पर कहीं भी एक वाक्य लिख देंगे। हमने यह एक वाक्य लिख दीजिए, हम इस वाक्य को क्या करेंगे, बच्चों को सिखाएंगे। जैसे हमने यह लिख दिया, यह मेरा घर है। मैं इसको हजार बार बोलूंगा, बच्चों से हजार बार बुलवाऊंगा, यह मेरा घर है, यह मेरा घर है। इससे बच्चे क्या करेंगे, यह सीख जाएंगे। इस शब्द को क्या बोलेंगे, यह है, यह शब्द मेरा है, यह है घर है, यह है है। जब भी मैं इस पर उंगली करूंगा बच्चे क्या बोल देंगे, घर। इस पर उंगली रख दी मैंने, बच्चे क्या बोल देंगे, यह है। इस शब्द की क्या ध्वनि है, बच्चे उस ध्वनि को समझ जाते हैं। जब बच्चे इस लाइन को पूरी अच्छी तरह से रट जाते हैं, याद कर लेते हैं, तब मैं इस लाइन के अक्षरों को बदल देता हूँ। जैसे यह घर मेरा है, जिससे यह पता चल जाए कि बच्चों ने रिदम में तो नहीं रट लिया उस लाइन को। यह मेरा घर है, ऐसा नहीं बोलेंगे। अब बच्चे क्या बोलेंगे, यह घर मेरा है। जब बच्चे इस लाइन को सही बोलने लगेंगे, मैं फिर अक्षरों को बदल दूंगा, मेरा है यह घर, इस तरह से। पहले मैं क्या करता हूँ, एक वाक्य को बच्चों को सिखाता हूँ। जब बच्चे उस वाक्य को सीख जाते हैं, फिर मैं उसके शब्दों को आगे पीछे कर देता हूँ, जिससे बच्चे एक राइमिंग में न रटें, बच्चे उन शब्दों को समझ ले। अब बच्चों को पता चल जाता है कि इन्हें क्या बोलते हैं, इसे मेरा बोलेंगे, इसे है बोलेंगे, इसे मेरा बोलेंगे, इसे यह बोलेंगे। इस तरह से बच्चे इन शब्दों को रट लेते हैं और जब शब्द बच्चों के समझ में आ जाते हैं तो हम बाद में हम पढ़ा सकते हैं उन्हें, यह है मैं, यह है रा, मैं प्लस रा। बाद में हम उन्हें वर्णों का ज्ञान करा देते हैं। यह हमारी वाक्य शिक्षण विधि है, इसे हम मनोवैज्ञानिक विधि बोलते हैं। नेक्स्ट हमारी विधि हो जाती है साहचर्य विधि। साहचर्य का मतलब होता है सामंजस्य बांधना, दो चीज़ों को एक साथ लेकर आना, दोनों चीज़ों में संबंध स्थापित करना। यह विधि भी नहीं है। इस विधि में हम क्या करते हैं, अपने स्कूल की किसी क्लास में ऐसी सामग्री रखते हैं जिन्हें बच्चे पहले से जानते हैं। Pen, rubber, pencil, scale, book, bag, कोई फोटो रख दिया हमने, कुछ भी ऐसी चीज़ रख दी जिसे बच्चे पहले से जानते हैं। क्लास के बीच में छोटे छोटे कार्ड रखे होते हैं इकट्ठे, इस तरह के। उन कार्डों पर हम नाम लिख के रखते हैं। इस पे हमने पेंसिल लिख दिया, इस पे हमने बैग लिख दिया, इस पे हमने रबर लिख दिया, इस पे हमने स्केल लिख दिया, इस पे हमने आपका बुक लिख दी, इस पे हमने कटर लिख दिया, आपका शार्पनर। इस तरह से हम बच्चों को क्या कहते हैं, जो भी चीज़ है उस चीज़ के पास उस चीज़ का कार्ड रखो। मतलब इस कार्ड पर जो भी नाम लिखा हुआ है वह नाम आप, यह कार्ड आप उस चीज़ के पास रखो जिस चीज़ को यह इंडिकेट करता है। अगर रबड़ है या रबर है, इसके नीचे आप रबर वाला कार्ड रखिए, इसके पास आप पेंसिल वाला कार्ड रखिए जिस कार्ड पर पेंसिल लिखी हुई है, इसके ऊपर आप बैग वाला कार्ड रखिए जिसके ऊपर हमने बैग लिख रखा है। इस तरीके से बच्चे चीज़ों को देखकर यह समझते हैं कि वह चीज़ क्या है और उस चीज़ का लिखित रूप देखकर यह समझते हैं कि इस चीज़ को हम कैसे लिखते हैं। इससे बच्चे उस चीज़ के लिखित रूप को पढ़ना सीख जाते हैं। यह बोल देते हैं हम साहचर्य विधि। इस विधि का निर्माण किसने किया था? मारिया मोंटेसरी ने किया था। मारिया मोंटेसरी बहुत ही अच्छी एक मनोवैज्ञानिक कह सकते हैं आप, शैक्षिक मनोवैज्ञानिक रही हैं। उन्होंने जो लेखन है, लेखन प्लस पठन के क्षेत्र में बहुत ही अच्छे काम किए हैं और उन्होंने खेल खेल में लिखने व पढ़ने, बच्चों को खेल खेल में सिखाने पर बल दिया है। मारिया मोंटेसरी टैट में आप इसे पढ़ेंगे जाकर, मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक हो जाता है आपका यूपी टैट सी टैट में।
नेक्स्ट हमारी विधि है कविता विधि। इस विधि में हम क्या करते हैं, बच्चों को पहले कविता रटवा देते हैं, बच्चे उस कविता को बोलना सीख जाते हैं। जैसे ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार कोई भी है, चल उठ जा मेरे बादल, बादल आया रम झमके, जो भी कविताएं बच्चे उन कविताओं को पहले रट लेते हैं। हम बच्चों पे बुलवाते हैं, क्लास में बोलते हैं, बार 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 बोलते हैं क्लास में, बच्चे उस कविता को रट लेते हैं। जब बच्चों ने वह कविता रट ली, अब बच्चों के सामने किताब हो न हो, शिक्षक हो न हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, बच्चे उस कविता को आराम से बोल देंगे। फिर हम क्या करते हैं, उस कविता का लिखित रूप बच्चों को देते हैं। फिर हम बच्चों से कहते हैं अब उस कविता को आप बोलो, देखते देखते बोलो। बच्चे क्या करेंगे, कितना सुंदर है स्कूल, इसमें रंग बिरंगे फूल। बच्चे क्या करेंगे, जो कविता उन्होंने रट रखी है उस कविता के एक एक शब्द लिखे हुए एक एक शब्द के साथ बोलते हुए चलेंगे। उन्हें यह नहीं पता इसे कितना बोलते हैं और उन्हें यह भी नहीं पता यह सुंदर ही है, लेकिन यह एक शब्द है, यह एक शब्द है, और बच्चे इसके साथ अपना एक शब्द बोलेंगे, कितना सुंदर है स्कूल, इसमें रंग बिरंगे फूल। इससे बच्चों को पता चल जाता है इसे कितना बोलते हैं, क्योंकि यह बार बार आएगा, स्कूल बार बार आएगा, ले बार बार आएगा, फूल बार बार आएगा। बच्चे क्या समझेंगे, अच्छा फूल ऐसे लिखते हैं। इससे बच्चे अक्षरों को लिखना सीख जाते हैं। इसी प्रकार की आपकी कहानी कथन विधि होती है, बस हम उसमें बच्चों को कहानी रटवा देते हैं। बाद में जब कहानी पूरी छोटी कहानी बच्चे पूरा रट लेते हैं, तब उस कहानी का हम लिखित रूप दे देते हैं बच्चों को। हमारी लास्ट विधि आज की हो जाती है संयुक्त विधि या फिर मिश्रित विधि। कोई भी विधि ऐसी नहीं है जो शत प्रतिशत सही हो, आपकी जो हंड्रेड परसेंट सही हो, कोई भी विधि ऐसी नहीं है। कोई भी विधि ऐसी नहीं है जिसमें हंड्रेड परसेंट कमियां हो। तब हम क्या करते हैं, हमें जिन बच्चों के लिए जिस स्थान पर जौन सी विधि की आवश्यकता होती है, हम उस विधि का अपने स्कूल में प्रयोग करते हैं। उस विधि को हम कहते हैं मिश्रित विधि। आपकी सरकारी नौकरी लग गई, इंस्पेक्शन के लिए आपके पास कुछ व्यक्ति आ गए, देखने लगे आप कैसा पढ़ाते हैं, क्यों पढ़ाते हैं, कब पढ़ाते हैं। उन्होंने आपसे पूछा आप किस विधि के द्वारा बच्चों को बोलना सिखाते हैं, या फिर आप वर्तमान समय में बच्चों को पढ़ना सिखाने के लिए कौन सी विधि का प्रयोग कर रहे हैं। तब आप यह कह सकते हैं जी मैं मिश्रित विधि का प्रयोग करता हूँ, जिस विधि की जहाँ आवश्यकता है उस विधि का वहाँ पर प्रयोग करता हूँ। जैसे अगर सेम राइमिंग वाले शब्द आ गए उन्हें मैं ध्वनि साम्य विधि के द्वारा पढ़ा दूंगा। कोई ऐसी चीज़ मिल गई जो मुझे पोएम के द्वारा पढ़ाई जा सकती है उसे मैं कविता विधि के द्वारा पढ़ा दूंगा। जैसी चीज़ मिली, जैसे बच्चे मिले, उस चीज़ के अनुसार, उन बच्चों के अनुसार अपनी विधि का चयन कर लेना, उसे हम कह देते हैं मिश्रित विधि। यह आपका था पठन कौशल किसे बोलते हैं, पठन कौशल का क्या अर्थ होता है, आपका प्रकार, इसके साथ साथ ही कौन कौन सी विधियां इसमें होती हैं।
I hope यह सब आप समझ पाए होंगे। बेहतर आपको अब पता होगा Pathan koshal के बारे में। वीडियो आपको अच्छी लगी हो आप इसे अपने बीएड ग्रुप्स में शेयर कर सकते हैं। बीएड की इसी तरह से डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.